स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GAUTAM ONLINESTUDY में। तो आज हम आपको जानकारी देने वाले हैं रेलवे की वैकेंसी के बारे में। पीयूष गोयल ने दी है एक और खुशखबरी, 1,31,000 पद के लिए आवेदन शुरू होने वाले हैं। कब से? 23 फरवरी से। रेलवे में 23 फरवरी से आपके आवेदन शुरू होने वाले हैं। ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ जाएगा, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं, आपको हम जानकारी देंगे। तो उससे पहले आपको हम बता दें MPPariksha SafaltaKiApp के बारे में, जहां आपके लिए RRB जूनियर इंजीनियर, MPSI, MP कांस्टेबल, शिक्षक वर्ग सेकंड, इन सभी एग्जाम की टेस्ट सीरीज उपलब्ध है। साथ ही आने वाले समय में आपकी जो भी वैकेंसी आएगी सभी के लिए टेस्ट सीरीज उपलब्ध होंगी। तो कूपन कोड यूज़ करना है GAUFGOV40, जिसमें आपको 40% का डिस्काउंट मिलेगा। तो चलिए अब हम आपको उस पेज पे लेके चलते हैं जहां से हमें जानकारी मिली है रेलवे की वैकेंसी के बारे में। देखिए, ये आप देख रहे हैं एनडीटीवी की न्यूज़ की वेबसाइट है, ठीक है, ऑफिशियल। इसमें आप देख रहे हैं एक्सक्लूसिव रेलवे, रेलवे में 1,31,000 पदों पर भर्ती के लिए तेईस फरवरी, 23 फरवरी को जारी होगा नोटिफिकेशन। अब डिटेल से आपको हम बताएंगे, डिटेल से क्या कैसे होगा सब कुछ आपको जानकारी दिया जाएगा। तो रेलवे 1,31,428 पदों पर भर्ती के लिए एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में 23 फरवरी को एक शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा, जबकि डिटेल में नोटिफिकेशन जारी होने में भी समय लगेगा, ठीक है। तो देखिए अब हम आपको बताते हैं क्या कैसे रहेगा, पूरी जानकारी आपको दी जाएगी। रेलवे में एक लाख इकतीस हज़ार पदों, इकतीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस पदों पर आपकी भर्ती होगी और ये भर्ती इस साल होनी है। नोटिफिकेशन इस महीने या अगले महीने जारी हो जाएगा आपके, ठीक है। फिर देखिए डिटेल्स इसमें क्या बताया गया है कि सरकारी नौकरी की तलाश अब खत्म होने वाली है। रेलवे जल्द ही विभिन्न पदों पर भर्ती, बम्पर भर्तियां करने वाला है। हाल ही में रेल मंत्री पीयूष गोयल ने घोषणा की है कि रेलवे में 2,30,000 पदों पर भर्तियां की जाएंगी और रेलवे में ये भर्ती दो टू फेज़ में होगी। आपके पहले फेज़ में 1,31,428 पद पर और दूसरे में आपके 99,000 पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। तो रेलवे भर्ती बोर्ड के अधिकारी ने एनडीटीवी को बताया कि 1,31,000 पदों पर 428 पदों पर भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जल्द जारी किया जाएगा। फिलहाल हम एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में 23 फरवरी को एक शॉर्ट नोटिफिकेशन जारी करेंगे, जबकि डिटेल में नोटिफिकेशन जारी करने में भी समय लगेगा, क्योंकि हमें हर विभाग में कितने पदों पर भर्ती होनी है इसकी गणना करनी होगी। साथ ही आर्थिक रूप से कमजोर लोगों के लिए आरक्षण नियमों को भी लागू करना होगा, ठीक है। आरक्षण जैसा कि आपको 10% आरक्षण के बारे में भी हम बताते हैं थोड़ा सा, क्या इसमें बोला गया है कि आपके पहले फेज़ की जो आपकी भर्ती होगी, दूसरे फेज़ की भर्ती अगले साल 2020 में होगी, 99,000 पदों पर भर्ती के लिए, और मई या जून में नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। पहले और दूसरे फेज़ की भर्ती में आर्थिक रूप से कमजोर उम्मीदवारों को दस फीसदी आरक्षण दिया जाएगा, टेन परसेंट आरक्षण दिया जाएगा आपके, ठीक है। फिर दो लाख तीस हज़ार पदों में से कुल तेईस हज़ार पद आर्थिक रूप से कमज़ोर लोगों के लिए होंगे। तेईस हज़ार पद जिसमें दस परसेंट आरक्षण वालों का भी इसमें शामिल किया गया है, जिसमें आपके तेईस हज़ार पद आर्थिक रूप से कमज़ोर लोगों के लिए होंगे। तो ये नोटिफिकेशन आपके हमें मिला है एनडीटीवी न्यूज़ में, जहां से आप देख सकते हैं, खुद भी चेक कर सकते हैं कि रेलवे में आने वाली है आपकी वैकेंसी एक लाख इकतीस हज़ार पदों पर तेईस फरवरी को जारी होगा नोटिफिकेशन। तो इसी बारे में जानकारी आपको देना था। तो अगर आपको जानकारी सही लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे हर तरह की अपडेट की। और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें वीडियो को, जिससे सभी को इस बारे में जानकारी मिल सके। तो मिलते हैं फिर हम नेक्स्ट अपडेट में। Thank you.